क्या आपको सिर्फ ब्लीच करने के लिए parlour जाना पड़ता है? सिर्फ 20 मिनट के लिए आपको 100 या 200 रुपये खर्च करना पड़ता है। जो काम 20 मिनट पे घर पे ही हो सकता है, घर बैठे 50 रुपए में एक या दो बार अपना ब्लीच करके आप अपने पैसे बचा सकते हो। और अगर आप घर पर ब्लीच करने से डरते हो तो आज की वीडियो देखने के बाद घर पर ब्लीच करना सीख जाओगे। पहले आपको ब्लीच यूज़ करने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ता है। अगर आपके चेहरे पे कोई कट लगी हुई है या फिर किसी तरह के रैशेस हैं या फिर आपके फेस पे कुछ ऐसे पिंपल्स हैं जिनको आपने फोड़ दिया, जिनमें से ब्लड आता हो या फिर पीप निकल आता हो, या फिर सर्दी से आपकी स्किन ड्राई हो रही है, क्रैक हो रही है, फट रही है, सर्दी से आपका चेहरा इतना ज़्यादा ड्राई हो चुका है कि आपको जलन महसूस हो रही है अपने चेहरे पे, या फिर आप अपनी स्किन का किसी डॉक्टर के पास ट्रीटमेंट करवा रहे हो, तो आपके लिए ब्लीच बहुत ज़्यादा डेंजरस हो सकता है, चाहे वो किसी भी ब्रांड का ब्लीच क्रीम यूज़ कर रहे हो आप। अगर आप अपनी स्किन की खैरियत चाहते हैं तो आप यह गलती बिल्कुल भी ना करें, मतलब कि आप अपने चेहरे पे ब्लीच बिल्कुल भी ना करें। बाकी नॉर्मल स्किन वाले ब्लीच क्रीम डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं। Olivia bleach आपको कुछ इस तरीके की पैकेजिंग में मिलता है। मार्केट में आपको कॉस्मेटिक शॉप पर मिलेगा, मेडिकल शॉप पर भी मिल जाएगा ईजिली। सो गाइज़, ये है Olivia herbal bleach. यहाँ पर आपको कुछ इंग्रेडिएंट्स मेंशन मिलेंगे, जैसे कि हल्दी, चंदन, एलोवेरा, नींबू। यहाँ पर आपको मेंशन मिलेगा, आप इसको दो टाइम तक यूज़ कर सकते हैं या फिर दो फेस के लिए यूज़ कर सकते हैं। और ये क्लेम करते हैं कि ये आपकी स्किन को फेयर बनाता है, beautiful बनाता है, और इनका क्लेम है कि इसको आपको पंद्रह दिन में एक बार यूज़ करना चाहिए। साथ ही साथ इन्होंने ये भी क्लेम किया है कि इसको आप फेस, आर्म्स एंड बॉडी पर भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें हर्बल इंग्रेडिएंट्स होने की वजह से ये आपके बालों की ग्रोथ को ख़त्म करने की कोशिश करता है। लेकिन मैं आपको बोलूँगी कि आप इसको फेस पर, नेक पर, हैंड्स पर और अपने पैरों पर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप इसको अपने अंडर आर्म्स में बिल्कुल भी मत यूज़ कीजिएगा। मेरा बोलने का मतलब है कि आप इस प्रोडक्ट को अपने सेंसिटिव एरिया पर बिल्कुल भी मत यूज़ कीजिएगा। और ये क्लेम करते हैं कि आप इस ब्लीच को 15 डेज़ में एक बार यूज़ करें बेस्ट results देखने के लिए। और इस प्रोडक्ट को आपको बच्चों से दूर रखना चाहिए। इस Olivia bleach की प्राइस है forty five rupees. Shelf life होती है इसकी टू इयर्स। टोटल क्वांटिटी इसकी होती है फिफ्टीन ग्राम। क्रीम मिलता है थर्टीन ग्राम और एक्टिवेटर पाउडर मिलता है हमें टू ग्राम। और इस पर लिखा है कि ये सेंसिटिव स्किन वाले भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बोलूँगी कि आप अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है तो आपके लिए ब्लीच हार्मफुल हो सकता है, आप ना यूज़ करें। ओपन करने के बाद अंदर से ये कुछ इस तरह से दिखता है और इसके अंदर हमें मिलता है ब्लीच क्रीम, एक्टिवेटर पाउडर, एक छोटा सा स्पैचुला और साथ में एक इंस्ट्रक्शन लीफलेट। इसके साथ हमें दो कैप दिए जाते हैं ताकि इसमें कोई भी एयर ना जाए, इसीलिए इसमें जितना भी क्रीम दिया गया है इसका आधा मैं अपने फेस के लिए निकालूंगी। इस एक्टिवेटर पाउडर की डब्बी में भी आप देख सकते हैं डबल कैप की पैकिंग दी हुई है ताकि एक्टिवेटर पाउडर में भी एयर ना जाए, इसीलिए जितनी क्वांटिटी में हमने ब्लीच क्रीम लिया है उसका वन फोर्थ हमें लेना है ब्लीच पाउडर। तो मैं अगर आप ब्लीच के बेहतरीन रिजल्ट चाहते हो तो आप इसमें ऐड कर ले एक विटामिन ई की कैप्सूल। ब्लीच होने के साथ साथ हमारी स्किन में मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ भी हमें मिल जाती हैं। अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है तो आपको इसके बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेंगे और अगर आपकी स्किन ड्राई नहीं भी है तो विटामिन ई हमारी स्किन को मॉइस्चराइज करने के साथ साथ हमारी स्किन के एंटी एजिंग रिंकल्स को भी रिड्यूस करने में हेल्प करता है, हमारे स्किन के झुर्रियों को भी ख़त्म करने में हेल्प करता है, हमारी स्किन को सॉफ्ट बनाता है, स्मूथ बनाता है और एक मॉइस्चराइजिंग प्रॉपर्टीज़ भी हमें ब्लीच के साथ साथ हमारी स्किन पे मिल जाती है। और इसको यूज़ करने से क्या होता है, हमारी स्किन जलती नहीं है ब्लीच की वजह से, इसीलिए मैं इसको ऐड करके यूज़ करती हूँ। आप चाहो तो रोज़ वाटर ऐड कर सकते हो, आप अपना फेवरेट मॉइस्चराइज़र इसमें मिक्स कर सकते हैं। और अगर आप चाहो तो आप सिर्फ और सिर्फ ब्लीच क्रीम और एक्टिवेटर पाउडर की हेल्प से भी अपना ब्लीच अप्लाई कर सकते हैं। इसको मिक्स करने के लिए आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा। इसको इतनी अच्छे से आपको मिक्स करना है जब तक कि ये फ्लफ़ी नहीं हो जाएगा तब तक तब तक आपको इस क्रीम को मिक्स करते जाना है। ये देखिए, आप देख सकते हैं क्रीम की कंसिस्टेंसी बहुत ही ज़्यादा क्रीमी हो चुकी है और ये फ्लफ़ी टाइप का हो चुका है। बिफोर एंड आफ्टर में आप क्रीम का रिजल्ट देख सकते हैं। मिक्सिंग अच्छे से करने के बाद इसका कुछ इस तरीके से कंसिस्टेंसी हो जाता है। इसके बाद आप इसको अप्लाई करें। ध्यान रखें कि जब भी आप ब्लीच क्रीम यूज़ करें, आप स्टील की कटोरी में बिल्कुल भी अपना ब्लीच क्रीम मत यूज़ करें। आप एक कांच की कटोरी में या फिर आप प्लास्टिक की कटोरी में अपना ब्लीच क्रीम मिक्स करके अप्लाई कर सकते हैं। ब्लीच यूज़ करने से पहले हम हमारे फेस को क्लीन कर लेंगे। अगर आप ब्लीच पहली बार यूज़ कर रहे हो तो आपको पैच टेस्ट करना ज़रूरी हो जाता है। पैच टेस्ट आपको इस तरीके से करना होता है।
यहाँ पर मैंने पहले स्पैचुला की हेल्प से ब्लीच क्रीम को अप्लाई करने की कोशिश की, लेकिन मुझे ठीक से अप्लाई करना नहीं आ रहा था। इसके बाद मैंने अपनी फिंगर की हेल्प से ब्लीच क्रीम को अप्लाई किया तो ओके ओके था, लेकिन मैं हमेशा ब्रश की हेल्प से अपने ब्लीच क्रीम को अप्लाई करती हूँ। तो ब्रश की हेल्प से बेस्ट होता है। अगर आपके पास इस तरह का ब्रश है तो आप अपने ब्लीच क्रीम को इसी ब्रश की हेल्प से अप्लाई करें। इस ब्रश की हेल्प से आप फेस पैक यूज़ कर सकते हो, ब्लीच यूज़ कर ब्लीच अप्लाई कर सकते हो, पील ऑफ मास्क अप्लाई कर सकते हो। बहुत जल्दी एक मिनट में या फिर दो मिनट में आपका काम हो जाता है इस तरह के ब्रशेस की हेल्प से। तो इस तरह का ब्रश आपको फिफ्टी रुपीज़ के अंदर मार्केट में मिल जाता है, कॉस्मेटिक शॉप पर मिलता है। अगर आप घर पे मुल्तानी मिट्टी का, बेसन का, किसी भी तरीके का पैक यूज़ करते हो तो आपके पास इस तरह का ब्रश होना ज़रूरी होता है।
ध्यान रखें, ब्लीच अप्लाई करने के टाइम पे आपको आईब्रोज़ पे ब्लीच क्रीम अप्लाई नहीं करना है।
आइस
इसमें थोड़ी सी जलन होना कॉमन होता है, थोड़ी सी जलन महसूस होती है, ज़्यादा हो तो रिमूव कर ले। और आपको ब्लीच मंथ में सिर्फ एक बार ही करना चाहिए, बार बार यूज़ नहीं करना चाहिए।
ब्लीच
ब्लीच अप्लाई करने के बाद आपको सिर्फ पंद्रह मिनट तक ही रखना है, इससे ज़्यादा नहीं रखना है। पंद्रह मिनट बाद ब्लीच को रिमूव करने के लिए आपको ठंडे पानी का यूज़ करना है।
ब्लीच यूज़ करने से स्किन पे ग्लो आता है, सॉफ्ट हो जाती है, क्लीन हो जाती है, फेशियल हेयर्स हाइड हो जाते हैं, फेशियल हेयर्स का कलर चेंज हो जाता है। ब्लीच यूज़ करने का सही टाइम रात को होता है क्योंकि सूरज की किरणों से आप बच सकते हो। और रात को ब्लीच यूज़ करने का फ़ायदा ये भी है कि जब आप सुबह उठते हैं तो आपका चेहरा ग्लो करता है।
ठंडे पानी
से मुँह धोने के बाद आप अपना फेवरेट मॉइस्चराइजर क्रीम अप्लाई कर ले, जो भी आपको आपकी स्किन को सूट करता हो। इसके बाद आपको सनस्क्रीन अप्लाई कर लेना है। इसके बाद आपका ब्लीचिंग का प्रोसेस जो है वो कंप्लीट हो जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो मैं आपको फेशियल हेयर्स दिखाने की कोशिश कर रही हूँ। ये फेशियल हेयर्स मेरी स्किन के कलर में मैच हो चुके हैं। सो यही फाइनल रिजल्ट होता है ब्लीचिंग का।
उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आपको यूजफुल लगा होगा। तो जाने से पहले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Thank you so much for watching. Love you all. Bye bye guys. Bye bye.